Chhota doctor Dwijendranath Mishra Nirgun. Compounder Shyam Sundar Sharma dispensary से बाहर निकला तो धूप ढल रही थी। उसने एक बार कोट की जेब में हाथ डालकर इंजेक्शन का डिब्बा देखा, फिर तीनों सीढ़ियां पार करके लपकता चल दिया। बात की बात में बाजार में आ पहुंचा, पर आज उसने नजर न डाली तमोली की दुकान पर। लंबे डग भरता आगे बढ़ता जा रहा था कि जाने किस प्रिय बंधु ने पुकारा, डॉक्टर पान खाते जाओ। श्याम सुंदर ने सिर घुमाकर पीछे देखा और गंभीरता से बोला, फुर्सत नहीं है, और आगे बढ़ गया। हलवाई की दुकान आ गई। हलवाई कढ़ाई आगे रखे किसी ग्राहक से हंस रहा था। उसने कंपाउंडर को कतरा कर जाते देखा तो गर्दन ऊंची करके चिल्लाया, डॉक्टर ताजा खोआ भुना है, खाते जाओ थोड़ा। श्याम सुंदर ने बिना उधर देखे शांत स्वर में कहा, फुर्सत नहीं है, और आगे बढ़ गया। लाला की बैठक आ गई। मजमा इकट्ठा था वहां। एक जवान साधु खंजड़ी बजाकर भजन सुना रहा था। कैसी मोहक तर्ज है, पर श्याम सुंदर न रुका। ननकू सुनार ने सामने से राह रोक ली और बंडी में हाथ डालता बोला, भैया डॉक्टर, सदर से ये कागज आया है, जरा पढ़कर बताओ कि क्या लिखा है। श्याम सुंदर ने स्वर को तीव्र करके कहा, मुझे फुर्सत नहीं है, और आगे बढ़ गया। अखाड़ा आ गया। तीन चार मस्त कसरती जवान तेल फुलेल लगाए बीड़ी पी रहे थे। उनके बीच में एक साथी लंगोटा कसे नंग धड़ंग बैठा तेजी के साथ लोढ़ा चला रहा था। भंग घुट रही थी। उसी ने कंपाउंडर को लपक कर जाते देखा तो खड़ा हो गया। उठकर और छाती पर हाथ रखकर झूम कर बोला, गुइया जवानी की कसम है तुम्हें जो बिना चढ़ाए जाए। पर श्याम सुंदर ने कसम का ख्याल न किया। आगे बढ़ता बढ़ता चिल्लाकर कहता गया, फुर्सत नहीं है गुइया। बाजार खत्म हो गया। श्याम सुंदर दस बारह कदम और अधिक तेजी से बढ़ा ही था कि अचानक उसकी नजर दाहिनी ओर गई और ठिठक गया। चाल एकदम धीमी पड़ गई। फिर अनायास ही उसके पैर उधर को मुड़ गए। राह से दस ग्यारह गज के फासले पर पक्का कुआं था, जिसके चारों ओर गोलाकार चौतरा बना था। चौतरे के नीचे से एक संकरी पगडंडी दूर तक चली गई थी और इस ओर एक कनेर खड़ा था, जिसकी लंबी शाखाएं हमेशा कुएं पर छाया किए रहती थी और जिससे दिन रात पीले बाजेनुमा फूल झरते रहते थे। श्याम सुंदर पैरों की चाप दबाता उसी कनेर तले आ खड़ा हुआ। एक बार चारों ओर दृष्टि डाली और धीरे से खांसा। तब जो एकाकिनी अपना घड़ा भर रही थी, चौंक कर उधर देखने लगी। उसके होठों पर मुस्कान खिल उठी, पर उसने अपने को हंसने न दिया और गोल बाहें फुर्ती से रस्सी को ऊपर खींचने लगी। श्याम सुंदर फिर खांसा, शायद गला ठीक करने के लिए, और मुदित मन से हौले हौले गाने लगा, हमसे न भरा जाए रे राजा तेरा पनिया।
परंतु पानी भरने वाली ने कतई ध्यान न दिया। रस्सी इकट्ठी की और पलक मारते भारी घड़ा कमर पर रख लिया। तब श्याम सुंदर स्वर को और मधुर करके गाने लगा। पतली कमरिया भरी गगरिया, तिरछी नजरिया, सूनी डगरिया, अरे हमसे न भरा जाए रे राजा तेरा पनिया। तब रोकते रोकते भी गगरिया वाली की नजर उधर आ गई और उस भोली नजर ने देखा कि श्याम सुंदर अपनी पतली कमर पर अदृश्य भारी गगरिया और तिरछी नजरिया लिए खड़ा है। तब हंसी रोके न रुकी और सहसा बिजली सी कौंध गई कुएं के किनारे। तभी एक बड़ी रूखी आवाज सुन पड़ी, डॉक्टर! और एक महाबलिष्ठ लंबा चौड़ा प्रौढ़ व्यक्ति आ धमका लठ हाथ में लिए। डॉक्टर को कनेर की डाल पकड़े देखा और उसने अजीब सी टोन में पूछा, क्या कर रहे हो यहां? डाल पर नजर जमाए श्याम सुंदर सहमी सी आवाज में बोला, जरा दातून तोड़ रहा था। लठ वाले ने सिर हिलाकर कहा, दातून फिर तोड़ लेना भतीजे, दया करके भजन लाल के हिया हो आओ पहले, समझे, वहां तुम्हारा इंतजार हो रहा है। श्याम सुंदर ने डाल फौरन छोड़ दी और हाथ झाड़ कर बोला, भाड़ में जाए दातून चचा, मैं ये चला। और चलते चलते उसने एक बार दबी निगाहों से उधर देखा। दूर संकरी पगडंडी पर एक सुगठित देह पानी भरा घड़ा लिए मंद गति से चली जा रही थी। इंजेक्शन लगाकर श्याम सुंदर ने हाथ धोए, फिर अंगोछे से हाथ पहुंचता पहुंचता भजन लाल की लड़की से अकड़ कर बोला, यहां खड़ी खड़ी मेरा मुंह क्या देख रही है, चूहे खानी, जा पान लगा कर ला जल्दी से। लड़की हंसकर भीतर भाग गई। बड़ा लड़का मदरसे से पढ़कर उसी दम लौटा था। अपना बस्ता रखकर कुमलाया मुख लिए मां को पुकार रहा था। श्याम सुंदर ने खटिया पर बैठकर उसकी ओर हाथ हिलाकर कहा, अरे इधर आ रे। लड़का सहम कर पास आकर खड़ा हुआ तो श्याम सुंदर ने आंखें चमकाकर कहा, अबे उल्लू, पैर क्यों नहीं छूता मेरे? तभी मां निकल आई भीतर से पान लिए। श्याम सुंदर ने फौरन कहा, भाभी ये गधा मेरे पैर नहीं छू रहा। भाभी ने लड़के को पुचकार कर कहा, छू लो बेटा, अपने चाचा के पैर छू कर पालागन करो। आखिर लड़के ने पैर छू लिए। श्याम सुंदर उसकी पीठ ठोंक कर बोला, जीते रहो। फिर भाभी की तरफ मुखातिब होकर बोला, सिर्फ संतरे का रस देना आज दादा को, और कुछ नहीं, समझी? भाभी ने समझकर कहा, देवर संतरा कहाँ पाऊंगी मैं? श्याम सुंदर ने झट जेब में हाथ डालकर चार संतरे निकाले और भाभी के आगे करके लापरवाही से बोला, लो थामो, कहाँ पाऊंगी, मैं मर गया हूं क्या? जरा मांग कर तो देखो, खून मांगो शरीर का तो खून निकाल कर दे दूं अपना, मैं क्या किसी लक्ष्मण से कम हूं? भाभी की आंखें सजल हो गई। श्याम सुंदर ने संतोष के साथ कहा, आज बाग का माली दे गया था ये संतरे, उसकी सरहज बीमार होकर आई है, और किसी चीज की जरूरत हो तो बतलाओ भाभी।
भाभी कांपते कंठ से बोली, मैं तुमसे कभी ओरिन नहीं हो पाऊंगी देवर। श्याम सुंदर ने मानो कुछ सुना नहीं। भजन लाला ने करवट बदल ली थी अब। श्याम सुंदर ने उनसे धीरे से कुछ कहा और पैर छूकर भाभी से उठते उठते बोला, अब हम चल दिए भाभी, सलाम। फिर वही कुआं और कनेर सामने आ गया। सूरज का गोला नीचे उतर आया था और गांव का चरवाहा पशुओं का झुंड हाँकता चला जा रहा था, पीछे धूल गुब्बारा छोड़ता। श्याम सुंदर घड़ी भर रुका, रुककर सुनसान पड़े कुएं को ताकता रहा और गाना होठों पर आ गया उसके, सूनी पड़ी रे सितार। फिर सहसा उसे ख्याल आया कि सितार और कुएं से कोई संबंध नहीं है, तो वो चुपचाप चल दिया। अखाड़ा आया सामने, भंग छन चुकी थी और एक जोड़ छूटा था कुश्ती का। श्याम सुंदर कूदकर चौतरे पर चढ़ गया और अपने साथी को पहचान कर उल्लास से बोला, शाबाश, उल्टी पटकन दे दे बेटे को। दूसरा आदमी एक पुरबिया था, यहां बड़े लाला के यहां नौकरी करता था। वो भी श्याम सुंदर को भली भांति जानता था। बहुत तगड़ा शरीर था। श्याम सुंदर की बात से जलकर उसने जो ताकत लगाई तो श्याम सुंदर का साथी पटाख से चारों खाने चित्त जा पड़ा। पुरबिया ने उसे वहीं छोड़कर श्याम सुंदर के आगे आकर डांट कर कहा, हमका तोहार दुश्मन है सरऊ, तनी एहर आवा तो का मजा चखाए दे बेटा। और वो लपक कर श्याम सुंदर का हाथ पकड़ने लगा। श्याम सुंदर छलांग मारकर भाग खड़ा हुआ। लाला की बैठक के आगे ताश जम रहा था। श्याम सुंदर चुपके से किनारे पर बैठ गया और ताश की बाजी देखने लगा। वो एक ऐसे कोने पर था जहां से दो आदमियों के ताश दिख रहे थे। एक के ताश देखकर दूसरे के पास सरक कर श्याम सुंदर बोला, कर दे तुरुप चाल, छोड़ इक्का। देखते देखते आनन फानन उसने बाजी जिता दी। लाला खुश होकर बोले, इधर आओ डॉक्टर। पर श्याम सुंदर ने कहा, जनाब अब हम नहीं खेलते, हार हो गई थी तुम्हारी। और कहकर वो चल दिया। हलवाई सुखराम अपनी दुकान पर पिनक का मजा ले रहे थे। आंखें बंद थीं और सर दीवार के सहारे टिका था। श्याम सुंदर ने एक बार अच्छी तरह उनकी परीक्षा की। बिल्कुल चैतन्यहीन लगे। जूते उतारकर भीतर घुसा, एक दोने में चार पेड़ा लेकर बाहर सुखराम के पास आ बैठा। आनंद से पेड़े खाए और दोना दूर फेंक दिया। फिर हलवाई को झकझोर कर बोला, अरे सुखू चाचा, ए सुखू चाचा। सुखराम ने पीनक से चौंक कर आंखें चीरी, जोर लगाकर। श्याम सुंदर ने सिर हिलाकर कहा, अरे जरा पानी तो पिलाओ, बड़ा प्यासा हूं। हलवाई ने होश में आकर कहा, कुछ मीठा दूं, पेड़ा दूं, ताजे बने हैं। श्याम सुंदर ने लापरवाही से उत्तर दिया, आज एकादशी है चाचा, निर्जला व्रत हूं। लोटा भरकर पानी पीकर तमोली की दुकान पर आ खड़ा हुआ। दो बीड़े दाबे ठाठ से, सुरती डाली चार पत्ती और कैंची की सिगरेट सुलगाकर तमोली से बोला, तुम्हारी जोरू तो अब ठीक है ना? तमोली हाथ जोड़कर बोला, सब आपकी दया है सरकार, चूना और दूं? श्याम सुंदर ने जरा सा चूना और चाटा, फिर सिगरेट के लंबे लंबे कश खींचता अपनी कोठरी में जा पहुंचा।
डिस्पेंसरी का नौकर लालटेन जलाकर देने आया तो श्याम सुंदर खुरदरी खाट पर टांगे पसारे लेटा था। नौकर बोला, बिस्तर बिछा दूं मालिक, दूध आ गया है आपका, गर्म हो रहा है। श्याम सुंदर ने अनमने भाव से कहा, रहने दे भाई, मजे में लेटा हूं, दूध आज नहीं पीऊंगा, बच्चों को पिला देना। नौकर क्षण भर खड़ा रहा, फिर डरता डरता बोला, नए डॉक्टर साहब आए थे अभी, आपको पूछ रहे थे। श्याम सुंदर चुप रहा। नौकर बोला, बड़ा तेज मिजाज लगता है उनका। मालिक कह रहे थे, ये घुइयां क्यों बो रखी है यहाँ, क्या तुम्हारा खेत है? श्याम सुंदर ने हंसकर पूछा, तुमने क्या जवाब दिया? क्या जवाब देता मैं मालिक, सिर झुकाए सुनता रहा। पुराने डॉक्टर साहब मुझे बेटे की तरह मानते थे और इनका तो अभी से ये हाल है, कैसे पार लगेगा। श्याम सुंदर ने अंगड़ाई लेकर कहा, अरे तू क्यों मरा जाता है रे, मैं तो हूं ना, जा भगवान का नाम ले, खा पी, चिंता मत कर लक्ष्मणा, कुछ डर नहीं है। पर श्याम सुंदर स्वयं चिंतामग्न हो गया। पुराने डॉक्टर नौकरी छोड़कर काशीवास करने चले गए। अब नए डॉक्टर आए हैं, कल से वो ही डिस्पेंसरी में बैठेंगे। जिंदगी का रवैया बदलना चाहता है क्या? कैसा व्यवहार करेंगे नए साहब? क्या बहुत सख्त तबीयत के हैं? खैर ईश्वर पर छोड़ो सब। एक शेर याद आ गया, एहसान ना खुदा का उठाए मेरी बला, किश्ती खुदा पे छोड़ दूं लंगर को तोड़ दूं। श्याम सुंदर ने दो बार इस शेर को दोहराया और फिर करवट बदलकर सोने की चेष्टा करने लगा। नींद का झोंका आया ही था कि जाने कौन पुकार कर जगाने लगा। ये पटवारी हरिद्वारी लाल का भतीजा था। हाथ में लालटेन और लाठी लिए सिराने खड़ा खड़ा बोला, दाऊ के पेट में बड़े जोर का दर्द उठा है, आपको बुलाया है जल्दी। श्याम सुंदर बड़ा खिन्न हुआ, फिर कुछ दवा शीशे के गिलास में डालकर उदास स्वर में बोला, चलो। पटवारी का घर बस्ती के उस छोर पर था। जुलाहों के मोहल्ले से होकर जाना पड़ता था। चारों ओर गंदगी थी। श्याम सुंदर लालटेन की रोशनी में जमीन देखता आगे बढ़ने लगा। सहसा एक टूटे फूटे दरवाजे पर उसकी दृष्टि आप ही आप जा पहुंची। अंधेरे में वो घर यूं खड़ा था मानो कोई भिखारी हो, जिसके तन पर चिथड़े लटक रहे हों और हड्डियों का ढांचा उन चिथड़ों के बीच जहां तहां चमक रहा हो। श्याम सुंदर अंधेरे में उस चौखट को लांघता आगे बढ़ने लगा तो एक बार फिर उसकी आंखें पीछे को लौटीं। पटवारी के भतीजे ने आगे से चिल्लाकर कहा, डॉक्टर साहब गड्ढा है यहां, संभल कर आइए। पटवारी जी दर्द की बेचैनी से बुरी तरह छटपटा रहे थे। श्याम सुंदर उसके मूढ़े पर आराम से बैठ गया और शांत भाव से पूछा, क्या खाया था आज? सुअर का गोश्त? पटवारी ने कुड़कर कहा, क्या बकते हो डॉक्टर, आज तो हमने सिर्फ खिचड़ी खाई थी।
श्याम सुंदर ने कहा, खैर, जो कुछ भी खाया हो, दवा मैं ले आया हूँ। अस्पताल की नहीं, अपनी प्राइवेट है, दाम लगेगा इसका। अस्पताल की भी लेता आया हूँ, ये रही मुफ़्त की गोलियाँ। फिर गोलियों की पुड़िया दिखाकर बोला, बोलो, कौन सी खाओगे, मुफ़्त की या पैसों वाली? पैसों वाली में गारंटी है, चार मिनट लगेंगे दर्द हवा होते। मुफ़्त वाली का राम मालिक, फ़ायदा कर भी सकती है, नहीं भी। बोलो, कौन सी दूँ? पटवारी ने तड़प कर कहा, अरे जालिम, पैसे वाली दे। श्याम सुंदर ने भतीजे से पानी मंगवाया और शीशे का गिलास गोद में रखकर बोला, उठिए साहब, लीजिए, ये ग्लास पकड़िए और तैयार रहिए। ज्यों ही पानी डालूं फ़ौरन मुँह लगा दीजिए ग्लास में और गटा गट्ट पी जाइए। मालकिन भी कोने में आधा घूंघट काढ़े खड़ी देख रही थी और भतीजा भी नज़र जमाए देख रहा था। श्याम सुंदर ने कहा, रेडी? और जरा सा पानी ग्लास में छोड़ा कि भर्र भर्र करता वो ग्लास झागों से भर उठा। पियो जल्दी। श्याम सुंदर ने चिल्लाकर कहा और पटवारी जी गटागट पीने लगे उन झागों को। ठीक चार मिनट लगे, हरिद्वारी लाल का दर्द गायब हो गया। शिथिल होकर पड़े थे अब, गदगद थे और टुकुर टुकुर डॉक्टर को देख रहे थे। श्याम सुंदर ने शांत भाव से कहा, लाओ निकालो, दो रुपए निकालो। तुम अपने आदमी हो, गैर से चार लेता। और पान वान कुछ है कि नहीं घर में? तुम बड़े कंजूस हो। अरे ब्राह्मण दरवाजे पर आया है, कुछ तो सेवा सत्कार करो। भतीजा थोड़ी दूर तक साथ साथ आया। श्याम सुंदर ने उसे लौटा दिया और जाने क्या सोचता जुलाहों के मोहल्ले में आ पहुँचा, जहाँ वो घर खड़ा था भिखारी जैसा। क्षण भर वो उस टूटे दरवाजे पर ठिठका रहा, फिर मुनिया को आवाज़ देता अंधेरे में भीतर घुस गया। एक कोने में मिट्टी के तेल की ढिबरी जल रही थी और ओसारे में बैठी मुनिया निशब्द रो रही थी। उसके शांत, सौम्य और सलोने मुख पर आंसुओं की धारें बह रही थीं और सारे घर में उदासी साँसें खींच रही थी, दुख भरी। श्याम सुंदर मानो पाताल लोक में खड़ा था, मुनिया को पुकार कर बोला, इधर आ। और उसका आंसुओं से धुला मुख नज़दीक से देखकर कलेजे पर चोट खाकर बोला, रो क्यों रही थी चुड़ैल? बूढ़ा बाप दिन भर मजदूरी करके जो पैसा लाया था वो कहीं राह में गिर गए। कुर्ते की जेब फटी थी, सो पता ही नहीं चला अभागे को। कल दोपहर को खाए हैं, आज सारा दिन निराहार बीता और अब कल भी निराहार बीतेगा। रोती रोती वो बोली, मैं तो भूखी रह लूँगी, अब्बा कैसे रहेगा? श्याम सुंदर ने पूछा, हैं कहाँ बड़े मियाँ? आँसू पहुँचती बोली, पानी भरने गए हैं, रात में मुझे अकेली नहीं जाने दिया। फरलांग भर पर कुआँ था, वहीं से सारे जुलाहे पानी लाते थे। श्याम सुंदर लंबी सांस खींचकर बोला, थोड़ी देर पहले आ जाता तो उन्हें न जाने देता, ये ले। और दो रुपए का नोट मुनिया की हथेली पर रखकर बोला, पटवारी को ठक्कर लाया हूँ, इनसे काम चला, मैं फिर आऊँगा। मुनिया फूट फूट कर रोने लगी। दो क्षण श्याम सुंदर स्तब्ध खड़ा रहा और फिर प्यार से उसके आँसू पोंछकर गदगद स्वर में बोला, इस तरह दिल छोटा ना कर और इस तरह आँसू ना बहा। तू तो उस दिन कहती थी कि भैया, मैं दुख में भी हंसती रहती हूँ। भूल गई चुड़ैल? अब रो मत। अच्छा? जुलाहों के मोहल्ले से निकलते निकलते श्याम सुंदर को एक गाना याद आया तो वो सस्वर गाने लगा। मुर्ग दिल मत रो, यहाँ आँसू बहाना है मना। यही एक मिसरा वो बराबर अपने डेरे तक गाता चला आया। सुबह तड़के ही नए डॉक्टर ने अपनी कुर्सी पर बैठकर यहाँ का रंग ढंग देखा तो उन्हें बड़ा अजीब सा लगा। सब कुछ जैसे अस्त व्यस्त था। यहाँ तक कि रोगी भी नहीं आ रहे थे, हालाँकि दिन काफ़ी चढ़ आया था। उस छोटी सी पुरानी धूल भरी डिस्पेंसरी में बैठे बैठे उन्हें विशाल स्वच्छ अस्पताल की याद आई, जहाँ कुछ दिन पहले वो सरकारी डॉक्टर थे। एक अंग्रेज़ से झगड़ा हो गया था उनका। उसने कुछ अपशब्द कहे तो इन्होंने भी कुछ ऐसा कहा जो आपत्तिजनक था। उसी बात को लेकर केस चला। यदि उस अंग्रेज़ से वो माफ़ी मांग लेते तो शायद नौकरी न जाती, पर उन्होंने माफ़ी न मांगी। नौकरी चली गई। राजा साहब के सामने सारी घटना सुनाई। राजा साहब ने दाद दी और उन्हें यहाँ इस डिस्पेंसरी में बुला लिया। ये डिस्पेंसरी सरकारी नहीं थी। राजा साहब के पिता के नाम पर गरीब प्रजा के हितार्थ इस कस्बे में खोली गई थी। ये कस्बा राजा साहब की रियासत में ही आता था और पाँच हज़ार से ऊपर आबादी थी इसकी। नए डॉक्टर को रहने के लिए मकान मिला था और एक नौकर भी दिया गया था सेवा करने को। बैठे बैठे सोचते रहे, यहीं रहना है मुझे, आत्मसम्मान का यही पुरस्कार है। सिर को झटका दिया और अपने से ही बोले, खैर, मैं अपना कर्तव्य पूरा करूँगा। तभी श्याम सुंदर ने खांस कर उनका ध्यान भंग कर दिया। हकलाकर बोले, क्या है? श्याम सुंदर ने आगे बढ़कर कहा, साहब, चंदन लाया हूँ। चंदन? जी, असली मलयागिरी का है, लगा दूँ साहब? डॉक्टर साहब की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। उन्होंने शायद ही कभी माथे पर चंदन लगाया हो। बड़ा अजीब आदमी है। श्याम सुंदर और पास आकर अदब से बोला, पुराने साहब रोज यहाँ चंदन लगाकर बैठते थे। भगवान का प्रसाद है साहब, लगा दूँ, दिन भर तरावट देता रहेगा। डॉक्टर साहब ने कुड़ कर कहा, लगा दो। तब श्याम सुंदर ने बहुत संभाल कर उनके माथे पर एक सफ़ेद चंदन का टीका लगा दिया और फिर शीघ्रता से अपनी जेब से पुराना मटमैला दो आने वाला शीशा निकालकर डॉक्टर साहब के मुँह के ठीक सामने रखकर खड़ा हो गया। ये क्या? शीशा है साहब, देख लीजिए चंदन। डॉक्टर साहब ने श्याम सुंदर के हाथ से वो शीशा छीना और दूर कोने में उसे फेंक कर अति खिन्न होकर कहा, आइंदा ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए, समझे? और दोनों हाथों से सिर पकड़कर बैठ रहे। श्याम सुंदर थोड़ी देर स्तब्ध खड़ा रहा, फिर उस टूटे शीशे को उठाकर चुपचाप कमरे से बाहर निकल गया। अपनी जगह पर लौट कर आकर छोटी बड़ी शीशियों के बीच गुमसुम होकर बैठ गया। जेब से टूटे हुए शीशे को निकालकर देखा, जैसे कलेजा ही चिर गया हो बीच से। एक लंबी सांस ली और निरीह भाव से सामने राह की ओर देखने लगा।
तभी पाठशाला के पंडित जी आ गए तो प्रणाम करके श्याम सुंदर ने कुशल पूछी। पंडित जी के मुख में सुरती भरी थी। नीचे के होंठ को ऊपर की ओर खींचकर वो विचित्र स्वर में बोले, मुझे प्रतिश्याय की संभावना है। श्रीमान के यहाँ कोई नश्य है? श्याम सुंदर ने हाथ जोड़कर कहा, पंडित जी मैं कुछ समझ नहीं पाया, हिंदी में कहिए। पंडित जी ने कहा, नस्य का अर्थ नहीं समझते? नस्य अर्थात हुलास। श्याम सुंदर ने सिर हिलाकर कहा, समझ गया, और पुड़िया में हुलास देकर कहा, श्रीमान इसे यहाँ न सूंघें, छींकें आएंगी तो यहाँ भी इस रोग के कीटाणु फैलने की आशंका है। पंडित जी हंसते हुए चले तो दरवाजे पर बहेरे जी से टक्कर खा गए। उसने झट चरण स्पर्श कर लिया तो शांत होकर आगे बढ़ गए। बहेरे जी मारवाड़ी बनिया थे, जाने कब यहाँ आकर जम गए थे। उसकी लेन देन की कोठी थी। जेवर गिरवी रखता था गरीब गृहस्थों के, दीन किसानों के। सेठ जी श्याम सुंदर के अति निकट आकर हाथ जोड़कर बोले, मारी घरवाली का पेंडू दर्द करे जी डॉक्टर जी, कोनो चोखी सी दवा दो। श्याम सुंदर ने गंभीर होकर कहा, सेठ जी मुझे दिखता है कि भगवान ने तुम्हारे ऊपर कृपा दृष्टि की है, समझे? सेठ जी गदगद हो गए, शायद आंखों में आंसू आ गए। भगवान को स्मरण करके सिर हिलाकर रुद्ध कंठ से हाथ जोड़कर बोले, समझ गयो जी, समझ गयो, ब्राह्मण को आशीर्वाद ब्रह्म को वचन। और पास आकर बोले, अब क्या करूं डॉक्टर जी, माने कहो ना, खर्चा की चिंता ना करो। श्याम सुंदर ने कहा, सुनो, मैं एक लेप देता हूं, इसे कड़वे तेल में मिलाकर लगवा देना जहां तकलीफ हो, और फिर मिलते रहना मुझसे। खूब सावधान रहने की जरूरत है सेठ जी, समझे? इसमें जान जोखिम भी है औरत को। सेठ का चेहरा एकदम उतर गया। व्यस्त करुण दृष्टि से श्याम सुंदर को ताक कर बोले, थारी सरन में हूं डॉक्टर। और फिर कांप कर बोले, परदेस में पड़िया हूं महाराज, मारी रक्षा करो। और जल्दी से ब्राह्मण के पैर छूकर डबडबाई आंखें लिए खड़ा हो गया। श्याम सुंदर ने डिबिया में लेप दिया और सेठ की पीठ को ठोंक कर कहा, कोई डर नहीं है सेठ जी, मैं जिसका रक्षक हूं उसका यमराज भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लाओ दाम निकालो, ये तो प्राइवेट दवा है, छिपा कर रखनी होती है। क्या दूं? सेठ ने अंटी टटोल कर कहा। श्याम सुंदर ने अंगुलियां हिलाकर कहा, पांच रुपए, ज्यादा नहीं लूंगा। फिर क्रमशः रोगियों का तांता लग गया। उसके हाथ फुर्ती से चलने लगे। दवाएं देता गया, पट्टियां बांधता गया और हंसी मजाक करता गया हर एक से। रह रहकर सारा कमरा अट्टाहसों और खिलखिलाहटों से गूंज उठता। ग्यारह बजे डिस्पेंसरी बंद हो जाने का समय था, पर यह नियम शायद ही कभी पूरा हो पाता हो। अक्सर बारह बज जाते श्याम सुंदर को काम निपटाते निपटाते। वही आज भी हुआ। नए साहब ठीक समय पर हैट लगाकर चले गए, पर श्याम सुंदर की छुट्टी न हुई।
स्टूल से उठते उठते बूढ़ा कुंदन मुराव लंगड़ाता लंगड़ाता सामने आ खड़ा हुआ। उसकी परिया पकी थी, खूब गहरा घाव हो गया था। श्याम सुंदर ने बड़ी सफ़ाई से मलहम लगाकर नई पट्टी बाँध दी और उन्मुक्त प्रसन्नता से बोला, दाऊ, दो दिन और आओ, बिल्कुल सुखा दूँगा इस घाव को। बूढ़ा मुराव लाठी लेकर लंगड़ाता चला, पर उससे चला न गया। किसी तरह दो कदम घिसटकर बाहर वाला थमला पकड़कर खड़ा हो गया। उसका वो पैर थर थर काँप रहा था। श्याम सुंदर भीतर से लपक कर आया और बिना कुछ कहे बूढ़े को अपने कंधों पर उठाने लगा तो मुराव घबरा कर नाही नाही करने लगा। श्याम सुंदर ने एक न सुनी, हनुमान की तरह दौड़ता चला गया, मुराव को कंधों पर लादे। जवान लड़का शर्म से मुँह छिपाकर भीतर घुस गया। बुढ़िया ये दृश्य देखकर हाय हाय कर उठी। बूढ़े ने सिर झुका लिया। श्याम सुंदर ने कमर पर हाथ रखकर कहा, दादी, ये सामने वाली लौकी मुझे तोड़ दे, आशीर्वाद दूँगा कि नाती पोता हो तेरे। लौकी झुलाता वो चला आ रहा था। अपना डेरा दस कदम पर रहा होगा कि एक अति प्रिय मुखड़ा राह के किनारे चमक उठा। धीरे धीरे धूल में नंगे गोरे चरण रखती आ रही थी। नज़र नीचे किए, लाज का आवरण ओढ़े। श्याम सुंदर ने आगे बढ़ना रोक दिया। चारों ओर देखकर खांसा और सिर हिलाकर गा उठा। अकेली मत जइयो राधे, जमुना के तीर। राधा होठों में मुस्कान छिपाए आगे बढ़ती हुई आई और बिना इधर देखे श्याम सुंदर की कोठरी में जाने लगी तो उसने स्वर को तीव्र करके गाया। जमुना किनारे चोर बसत है श्याम सुंदर अहीर, अकेली मत जइयो राधे जमुना के तीर। वो दौड़ता हुआ चला आया अपनी कोठरी की ओर। राधा किवाड़ पकड़े खड़ी थी। आनंद में डूब कर वो बोला, धन्य भाग मेरे, चलिए तशरीफ़ रखिए। राधा ने किवाड़ों की ओर देखते हुए तनिक हंसकर कहा, हम चोर के घर काहे को बैठे? अहिर के घर में? कब से हो गए अहीर? श्याम सुंदर ने आँखें फैलाकर कहा, खुदा की कसम, तुम अगर मुसलमान होती तो मैं मुसलमान हो जाता, फिर अहीर होने में मेरा क्या जाता है? राधा ने हंसकर कहा, सिवाय बातें बनाने के कुछ आता भी है तुम्हें? ये लो अपने रुपए। काहे के रुपए लाई हो राधे? हंसकर राधा बोली, मेरा नाम मत लिया करो इस तरह। तुम कौन होते हो मुझे इस तरह पुकारने वाले? रुपए अम्मा ने भेजे हैं, कहा है हम मानने का पैसा नहीं रखेंगे, धोती के दाम भेजे हैं, साढ़े सात रुपए हैं, गिन लो अच्छी तरह से। श्याम सुंदर ने हथेली फैलाए एक क्षण रुपए को देखा, फिर सिर उठाकर बोला, ढाई रुपए और, तुमने तेल मंगवाया था, ढाई रुपए की शीशी थी, लाओ निकालो। वो हंसकर बोली, वो नहीं मिलेगा, मुझे देवर की चीज़ लेने का अधिकार है, एक पैसा न दूँगी। श्याम सुंदर सिर खुजलाने लगा। राधा हंसकर बोली, रात उस मुसल्टिया को दो रुपए यूं ही थमा आए और मुझसे तेल के दाम मांगते हो? शर्म नहीं लगती तुम्हें? ढाई रुपल्ली मांगते। श्याम सुंदर जल्दी जल्दी सिर हिलाता बोला, अब सहा नहीं जाता, अब रहा नहीं जाता। और अति शीघ्रता से छाती के बटन खोलकर नयन मूंद कर बोला, लो, आकर निकाल लो मेरा कलेजा, मारो खंजर, मुनिया को बहन मानता हूं, सो दो रुपए दे आया, तुम्हें कलेजा दे रहा हूं, मारो खंजर। किसी प्रकार हंसी रोक कर राधा बोली, मैं क्या करूंगी कलेजे का, मैं कौन हूं तुम्हारी जो कलेजा दिए जा रहे हो? अभी तो तेल के दाम मांग रहे थे मुझसे। तभी खट से आवाज हुई। श्याम सुंदर ने घबराकर अपना सीना ढक लिया। देखा नए डॉक्टर साहब बरामदे में खड़े हैं। राधा तनिक घूंघट खींचकर एक किनारे से निकल गई। साहब सामने के नीम पर जाने क्या देख रहे थे। श्याम सुंदर अकारण ही हाथ मलता पास खड़ा था। साहब ने मुंह उधर किए किए ही पूछा, ये औरत कौन थी? जी, इसी गांव की लड़की है। हाथ मलता श्याम सुंदर बोला, तुम्हारे पास क्यों आई थी इस वक्त? उसके साथ तुम्हारा क्या संबंध है? मैं जानना चाहता हूं। श्याम सुंदर ने संक्षेप में बतलाया कि यहां से बहुत दूर उसकी ननिहाल वाले गांव में इस लड़की की शादी हुई थी। पति से श्याम सुंदर का बचपन का परिचय है। पति के चाचा को छोड़कर और कोई नहीं था। संतानहीन और विधुर चाचा ने पुत्र की तरह उसे पाला पोसा और विवाह किया। जवानी के नशे में चूर होकर वो कृतघ्न चाचा को दुख देने लगा। अंत में एक दिन भारी उपद्रव मचाकर अपनी गृहस्थी अलग करने लगा तो मोहमयी राधा ने चचिया ससुर का साथ छोड़ने से साफ इनकार कर दिया। रामधुन क्रोध के वशीभूत पत्नी के साथ चाचा के अकथनीय संबंध की बात कहकर उसी रात गांव छोड़कर कहीं चला गया। हतभागिनी हृदय पर पत्थर रखकर पितृतुल्य चचिया ससुर की सेवा में लगी रही। फिर एक और वज्रपात हुआ। अपनी सब स्थावर जंगम संपत्ति स्नेहशीला पुत्र वधू के नाम करके वो चाचा जी परम धाम सिधार गए। तब से ये अनाथिनी यहाँ के पास रहती है। कहानी पूरी करके श्याम सुंदर ने कहा, रामधुन मुझसे उम्र में दो तीन मास बड़ा है, इसलिए गांव का रिश्ता मानकर। नए साहब ने संतोष के साथ सिर हिलाकर कहा, ओ देवर भोजाई का मामला है। तुम्हारी गृहस्थी और तुम्हारे बच्चे कहाँ हैं? गांव में? जी मेरी कोई गृहस्थी नहीं है। क्या अविवाहित हो? जी नहीं, रंडुआ हूं। रंडुआ शब्द सुनकर नए साहब के होठों पर हंसी आ गई। क्षण भर रुककर बोले, जरा हमारा वाला कमरा खोलना, कुछ जरूरी कागज यहां भूल गया था। दोपहरिया में नए साहब की बातें और कहने का ढंग बार बार याद आता रहा।
ये औरत इस वक्त तुम्हारे पास क्यों आई थी? इसका तुम्हारे साथ क्या संबंध है? और जाने कैसी एक कष्टदायिनी अनुभूति उसके मन को कुरेदती रही। कोठरी का वातावरण गंभीर हो गया। उसी गंभीरता में श्याम सुंदर सो गया। नींद टूटी तो धूप का नामो निशान न था। तब वो भजन लाल के इंजेक्शन को याद करके द्रुत गति से भागा। दरवाजे पर आकर उसने संतोष की सांस ली। एक बार पश्चिम आकाश को निहारा। अभी दिन डूबने में काफ़ी देर है। सोचता हुआ जो वो चौखट पर पैर रखने लगा तो किसी स्त्री कंठ की आवाज़ सुनकर ठिठक गया। ये दरिद्रता के मारे रोगग्रस्त भजन लाल की तपस्विनी ब्राह्मणी का स्वर था। लड़के को समझाकर कह रही थी, बहेरे जी से कहियो कि हमें अम्मा ने भेजा है, ये खंडुए हैं चांदी के, इन्हें रख लीजिए और पाँच रुपए दे दीजिए, बहुत ज़रूरत है। कहना अम्मा ने आपके हाथ जोड़े हैं, कहना पाँच ना दे तो चार ही दे दें, संभाल कर ले जाइयो बेटा, ले बगल में दबा ले पोटली। लड़का शायद बाहर को आ रहा है। श्याम सुंदर एक कदम पीछे हटकर दीवार की ओट में खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद वो चित्त को स्वस्थ करके चेहरे पर मुस्कान लिए घर के आँगन में जा पहुँचा। स्वर को तीव्र करके पुकारा, अरे कहाँ हो सुरेश की अम्मा? ओ मेरे भाई की जोरू। सुरेश की अम्मा ने भीतर कोठे से जवाब दिया और अति मीठी बोली में बोली, बैठो सुरेश के चाचा, मैं अभी आई। छोटी लड़की कलावती कोने में बैठी अपनी गुड़ियों को सजा रही थी। श्याम सुंदर उसी के पास ज़मीन पर जा बैठा और गुड्डे गुडिया को निहार कर पूछने लगा, इनमें तेरा खसम कौन सा है री? हट! कहकर कलावती शर्माकर भागने लगी वहाँ से तो श्याम सुंदर ने उसे प्यार से पकड़ लिया और अपनी जेब से वो चांदी वाले खंडुए निकालकर बालिका की गोरी गोरी कलाइयों में पहनाकर सुख में डूब गया। वो कुछ कहना चाहता था, पर कुछ कह न सका। तभी भाभी आ गई भीतर से और सूखे अधरों पर बरबस हँसी लाकर गुड़ियों को निहारती बोली, कोई पसंद आ गई हो तो जेब में रख ले जाओ, रात को अपने पास सुला लेना। श्याम सुंदर ने कानों पर दोनों हाथ रखकर कहा, शिव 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 शिव, ये क्या कह रही हो भाभी? मैं ब्रह्मचारी आदमी ठहरा, स्त्री स्पर्श मेरे लिए पाप है, तपस्या काल है मेरा। भाभी ने मानो दुखी होकर कहा, एक की जान लेकर बैठे हो, कुड़ कुड़ कर मर गई शायद अभागिन, अब करना जीवन भर तपस्या। श्याम सुंदर ने प्रसंग बदल कर कहा, पानी गर्म किया, जरा इधर आओ। फिर जरा सा आड़ होकर बोला, लो ये रुपए, बहेरे जी ने पाँच ही दे दिए, लेकिन साढ़े पाँच आना सूद लेगा, समझी? भाभी ने सकपका कर पूछा, तुम्हें सुरेश मिला था क्या? कहाँ रह गया वो? तभी कलावती भी खड़ी हुई दोनों के बीच में और माँ को अपने खंडुए दिखाकर अति प्रसन्नता से बोली, माँ, चाचा ने दिए हैं मुझे, मुझसे छीनना मत अम्मा। श्याम सुंदर ने सांस खींच कर कहा, तुम इतनी दुष्ट हो भाभी कि जी में आ रहा है कि मैं अभी के अभी गर्दन काट लूँ तुम्हारी। तुमसे मैंने कहा था कि किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बतलाना। औरत जात हो ना, औरत की बुद्धि हमेशा उल्टी चलती है। लड़की के हाथों से खंडवे उतारते तुम्हें दया नहीं आई? बड़ी बेरहम हो, चलो जाओ पानी लाओ।
भाभी ने सर न उठाया, चुपचाप पानी लेने चली गई। इंजेक्शन लगाकर वो घर से निकलने लगा तो उसी दहलीज में भाभी ने उसका हाथ पकड़ लिया और वो पांच रुपए वाला नोट जल्दी से उसके हाथ में ठूंसती बोली, ये लिए जाओ देवर, ये मैं न ले सकूंगी। स्तब्ध खड़े श्याम सुंदर ने बड़ी कठिनता से पूछा, क्यों भला? तब जाने किधर से आंखों में पानी भर आया। छर छर करके आंसू बहाती भाभी ने कांपती वाणी में कहा, इतना बोझ मुझसे सहा नहीं जाएगा देवर बाबू, सहा नहीं जाएगा। मैं बहुत दब गई हूं, अब और मन भरकर पत्थर रख के मेरी जान लोगे क्या? श्याम सुंदर स्तब्ध खड़ा रहा। भाभी ने दीवार से सिर टेक कर छर छर आंसू बहाते कहा, मैं पापिनी रोज सोचती हूँ आज अकेले में पैर पकड़ लूंगी देवर के और पैरों पर सिर रखकर पड़ी रहूंगी, और तो कुछ भी नहीं मेरे पास। कैसे तुम्हारी पूजा करूं मैं प्राणदाता। श्याम सुंदर की पीठ पर जैसे किसी ने चाबुक मार दिया हो सपाक से, वो तिलमिला गया। पलक मारते उसके हाथ भाभी के चरणों से जा लगे। फिर चोट खाए हुए सीने को उभार कर मर्द होकर भरे गले से बोला, आज माफी देता हूं, अब आगे अगर कभी इस तरह मुझे चोट मारी तो तुम्हारा मुंह न देखूंगा भाभी। मेरा हृदय भी तुम्हारी तरह रक्त मांस का है, इस तरह अब इसे मत कुचलना। रुपए रखो ये, तुम क्या समझती हो अपना पेट काट कर तुम्हें दे रहा हूं? अरे ये रुपए तो आज मैंने उसी मारवाड़ी से ऐंठे हैं। ले लो भाभी, तुम्हें मेरे सर की कसम। हार कर भाभी ने आंसू पोंछते हुए नोट ले लिया और श्याम सुंदर सलाम भाभी कहकर शीघ्रता से भाग निकला। फिर कहीं मन न लगा, जाने कैसी उदासी मन के चारों ओर घेराई। अन्य मनस्क भाव से शिथिल पैरों से वो जैसे अनजाने ही मुनिया के घर आ खड़ा हुआ। बूढ़े बकरीदी मियां अभी अभी काम पर से लौटे थे। डॉक्टर को बाहर खड़ा देखा तो घबराकर भीतर से खटिया लेने दौड़े। मुनिया रसोई घर में बैठी बेझर की रोटी सेक रही थी। रोटियों की मीठी मीठी सुगंध घर में छाई थी। श्याम सुंदर उसके पास आकर खड़ा हो गया और आगे को झुककर पूछने लगा, क्यों रे कलमुही, क्या पकाया है? मुनिया का गोरा मुख आंच के सामने बैठे रहने से लाल हो उठा था। अलकों पर हल्की हल्की राख जमी थी। घुटने पर सिर रखे हौले हौले दोनों सुंदर हथेलियों से वो रोटियां बना रही थी। होठों पर अतिमंद मुस्कान लाकर विभोर होकर बोली, बथुआ का साग रांधा है? श्याम सुंदर ने धीरे से पूछा, मुझे खिलाएगी? स्नेह से भरे हुए स्वर में वो बोली, खा लो भैया। बकरीदी मियां खाट बिछाकर खड़े थे। विनय से बोले, आओ बेटा, इधर आ जाओ। श्याम सुंदर ने खाट पर बैठकर एक अंगड़ाई ली और बोला, बड़े मियां कुछ हुक्का उक्का पिलाओ ना। बड़े मियां हैं हैं करके जमीन पर बैठ गए तो जैसे श्याम सुंदर ने याद करके कहा, अरे रस्सी बाल्टी कहाँ है, लाओ जरा पानी भर लाऊं। मुनिया ने वहीं से मीठी बोली में कहा, मैं भर लाई हूं भैया।
बड़े मियां ने आगे सरक कर डॉक्टर के पैर पकड़ लिए कसकर और फिर सूखे खुरदरे हाथों से उन पैरों को सहलाते हुए धीरे से बोले, इंसान और फरिश्ते में फर्क रहने दो बेटा, दोनों को एक जमीन पर मत खड़ा करो। खुदा ताला मुझे हरगिज माफ नहीं करेगा। तुम मेरा पानी भरोगे या परवरदिगार। पर श्याम सुंदर ने ध्यान न दिया। वो मुनिया के पास आकर खड़ा हो गया और धीरे से बोला, तूने राधा से क्यों कहा था कि मैंने तुझे दो रुपए दिए? क्यों री चुड़ैल? मुनिया हंसती हंसती बोली, कहने को तबीयत हुई बस कह दिया। कहने को तबीयत हुई? श्याम सुंदर ने मुंह टेढ़ा करके उसे कहा, चुगलखोर। मुनिया उसी तरह हंसती रही। तभी बाहर से शोरगुल की आवाज सुन पड़ी, जैसे बहुत से आदमी एक साथ दौड़ते चले आ रहे हों। बड़े मियां और श्याम सुंदर दोनों एक साथ बाहर को लपके। कुछ लोग बातें करते आगे बढ़ रहे थे और कुछ दौड़ते आ रहे थे पीछे से। श्याम सुंदर ने राह में खड़े होकर एक आदमी को कंधा पकड़कर रोक लिया और पूछा, क्या बात है, क्या हुआ? उस आदमी ने त्रस्त भाव से कहा, जमींदार हरसहाय के बाग में फौजदारी हो गई, दो कत्ल हुए हैं। किसका कत्ल हो गया? उस आदमी ने कहा, ये मुझे नहीं मालूम, और वो भीड़ के साथ दौड़ता चला गया। श्याम सुंदर क्षण भर को अवाक खड़ा रहा, फिर जैसे चौंक कर बोला, बड़े मियां तुम घर जाओ। लंबे डग भरता वो बाग की तरफ चल दिया। रात को दस बजते बजते एक आदमी की जान निकल गई, दूसरा सिसक रहा था। श्याम सुंदर पसीने से तरबतर होकर लगा रहा। जाने किसने राय दी कि सदर ले चलो, वहां थाने में रिपोर्ट लिख जाएगी, जुबानी बयान भी हो जाएंगे और डॉक्टर मुखर्जी हैं वहां, बड़े होशियार डॉक्टर हैं। बात कहते बीस लठैत चल दिए, मरणोन्मुख व्यक्ति को खाट समेत उठाए। श्याम सुंदर अवसन्न सा होकर तमोली की दुकान पर आ बैठा और बारह बजे तक वहीं गुमसुम होकर धोख दिए रहा। बहुत देर तक उसे नींद न आई और फिर सोया तो सपना देखने लगा। इतने वर्षों बाद जाने कैसे उस दिन, उस रात को स्वर्गीय पत्नी उसके पास आ खड़ी हुई, घूंघट डाले। श्याम सुंदर विभोर होकर उसका घूंघट हटाने लगा। लेकिन ये क्या, ये तो राधा है। सवेरे भगवान की पूजा करके वो चंदन वाली कटोरी सामने रखे बैठा रहा। पुराने वृद्ध डॉक्टर की याद आ रही थी। आज इस चंदन को कौन लगाएगा? कितनी सरलता से उसके स्नेह का बंधन टूट टूट गया है। और तब अचानक पत्नी की याद ताजा हो उठी। रात का स्वप्न याद आया और तब उसे एक गाना भी याद आ गया और अनजाने ही वो गा उठा। रंडुआ रोवे आधी रात, सपने में देखी कामिनी। गा ही रहा था कि सुर में सुर मिलाकर एक और आदमी कान के पास आकर गाने लगा। ये अखाड़े का वही साथी था जिसे उस दिन पुरबिया पहलवान ने पटक दिया था। श्याम सुंदर उसे अपलक ताकने लगा, पर उसने आंखें मूंद लीं और कान पर एक हाथ रखकर वो झुककर गाने लगा। ना कोई पीसे वाको पिसनो, अजी ना कोई रांधे वाको भात री, सपने में देखी कामिनी।